आप सबी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 6 अक्टूबर से 12 अक्टूबर तक के सिहिंग राशी फल के बारे में सिहिंग राशी के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे ये 7 दिन कैसे रहेंगे और इन 7 दिनों में ग्रहन नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी उनका प्रभाव आपके दिन चर्या पर किस तरह से होगा किन चीजों में आपको सावधानी रखनी हैं किन चीजों से आपको लाब होगा आर्थिक जीवन कैसा रहेगा परिवारिक जीवन कैसा रहेगा सिक्षा स्वास्त है हर चीज के बारे में जानेंगे तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है अगर आप हमारी चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ दोस्तो 6 अक्टूबर से 12 अक्टूबर तक के बात कर रहे हैं इन साथ दिनों में अगर हम चंद्रमा की इस्तिती देखें तो चंद्रमा सेहिंग राशी के लोगों के लिए नवे भाव में, दसम भाव में, इकादस भाव में और द्वादस भाव में होंगे यानि ये चार भाव आपके सक्रिया वस्ता में होंगे और इन चार भावों में चंद्रमा की जो सक्रियता है चंद्रमा की जो इस्तिती है उसी के अनुसार आपकी दिन्चरिया भी प्रभावित होगी सब्ताहकी शुरुवात में चंद्रदेव नवम भाव में होंगे जो की भागय का भाव होता है जो की धर्म का भाव होता है नवम भाव में बैठकर चंद्रमा आपके जो गुसेल स्वे भाव है उस पर थोड़ी लगाम लगाएंगे जो सहिंगराशी के जातकों को जल्दी जल्दी गुसा आता है उससे निजात मिलते दिखेगी आप लोगों के साथ शांती पूरवक रहते हुए वारतालाब करेंगे, बाचीत करेंगे और आपके व्यवार में सकारातमक परिवर्तन भी देखने को मिलेगा सकारातमक परिवर्तन होगा तो आसपास का वातावरन भी सकारातमक होगा तो ये जो समय होगा ये आपके भागे के लिए भी हैद अच्छा है आपकी राशी में शुक्र बैठ कर आपके साख में जाफा करेंगे यानि आपकी जो मान सम्मान है वो बढ़ेगा परतिस्टा बढ़ेगी लेकिन आपको यहां किसी पर भी विश्वास करने से बचना है किसी भी व्यक्ति पर जो अंजान व्यक्ति हो उस पर खास तोर से आपको विश्वास नहीं करना है आपकी महत्व कांक्षाओं को एक नई गती मिलेगी अपनी महत्व कांक्षाओं को आप पूरा करनी की तरफ चलेंगे मित्रों का सहयोग भी आपको प्राप्थ होगा रिष्टेदारों से भी किसी बात को लेकर कुछ तो मैम हो सकती है तो उनसे भी थोड़ी सावधानी रखें लेकिन इस दौरान कोई सौधा आपके लिए बहुत लाबदायक रहेगा आपको इस वादा करते हैं तो उसमें आपको लाबदायक इस्तितियां बनेंगी इस अफ़ते आप निस्वार्थ भाव से अपनी परिवार की जरूरतों को सबसे अधिक महत देने वाले हैं घर हो या आपका काम हो किसी भी जगा कोई परिशानी आती है तो आप उसका डट कर सामना करेंगे और इस बात पर विचार करेंगे बिना घवराए कि आप उस चीज को कैसे उसका सामना कर सकते हैं कैसे उसको ठीक कर सकते हैं तो यह जो इस्तिति होंगी यह आपके लिए कि काफी अच्छी होंगी इसके बाद चंद्रमा राशी बदलेंगे और आपके दसम भाव में आ जाएंगे जो की कर्म का भाव है कारेशेत्र का भाव है इस दोरान समय ठीक ठाक रहेगा कारेशेत्र में आपको द्यान से काम करना होगा तो बहतरे इन डिजल्ट मिलेंगे चंद्रदेव के दसम भाव में आने से किसी सौदे से आपको लाबदायक योग बन रहे हैं कोई सौदा आप इस दोरान करेंगे जो आपके लिए लाबदायक से धोगा किसी अनुबंद या समझोते से लाब के मार्ग प्रशास्त होंगे और कामों में सफलता मिलेगी संगीत के काम से आप जुड़े हुए हैं तो उन लोगों के लिए ये समय काफी स्रेश्ट रहने वाला है शुक्र आपके लिए इस दोरान काफी अच्छी रिजर्व देने वाले साबित होंगे आपकी कमाई को बढ़ाएंगे मान सम्मान को बढ़ाएंगे प्रतिस्टा को बढ़ाएंगे लेकिन यहां आपको जो इस संगीत जैसी चीजों से जुड़े हैं उन लोगों को थोड़ी सी सावधान ये रखनी है किसी भी व्यक्ति के साथ कोई भी व्यंगात मक्ट इपड़िया आपको नहीं करनी है वरना आपके लिए परिशानिया जरूर खड़ी हो सकती है इस दोरान विदे से जुड़े लोग जो है इस राशी के उनकी किस्मत चमक सकती है वेपार में भी आपको कुछ आशक के अनुरूप लाब मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं तो यह स्थिती भी आपके लिए अच्छी है इसके बाद चंद्रमा इकादस भाव में जाएंगे इकादस भाव लाब का भाव होता है आपके इकादस भाव पर गुरू की सब्तम दृस्टी भी पड़ी हुई है जो आपके बिग्ड़ हुए कामों को बनाने का काम करेगी गुरू की जो दृस्टी है यह धन के प्रवाह को बढ़ाएगी इस दोरान आपके घर परिवार में कोई मांगलिक कारेकरम भी हो सकता है चोटे भाई बहनों का भी पून सहयोग आपको प्राप्त होगा जिससे आपके जीवन की कई मुश्किलों में आपको आसानी रहेगी कई मुश्किलों को आप पार कर पाएंगे तो ग्यारवे भाव के चंद्रमा भी आपके लिए अच्छे हैं निवेश में अच्छे लाप दिलाएंगे मांसिक बल देंगे मांसिक बल अच्छा होगा तो अपने कामों पर ध्यान लगाएंगे बड़ों का आशिरवाद मिलेगा बड़ों के आशिरवाद से कई बिगड़े हुए काम आपके बन सकते हैं इस दोरान घर परिवार के किसी सदस्य की मदद से आपको मन में काफी संतोस रहेगा कुछ पुराने मित्रों से मलाकात भी होगी छोटी मोटी दिक्कतों को छोड़ दें तो बहुत अच्छा समय रहेगा सेहत काफी अच्छी रहेगी तन ही नहीं मन से भी आप खुद को काफी बहतर महसूस करेंगे ये समय लंबे आर्से के बाद प्रेमी प्रेमी कास के साथ बिताने के लिए अच्छा आवसर होगा इस दौरान कुछ जोखी भरे जो कारे हैं उन से थोड़ा सा दूर रहें तो अच्छा है इसके बाद चंद्रमा राशी बदलेंगे द्वादस भाव में आ जाएंगे आपके द्वादस भाव में चंद्रमा केस्थे दी उन लोगों के लिए लाबदाएक है जो विदेश से जुड़ा वैपार करते हैं जो कि इस भाव को हानी का भाव विदेश का भाव कहा जाता है तो उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है किसी भी तरह से आप विदेश से जुड़े है बाकी स्वास्ते का अंतिम दिनों में थोड़ा सा ध्यान आपको रखना होगा आपके अंदर जो किसी बात को लेकर नकारात मकता आती है उसे दूर करना होगा इस दौरान आपके प्रतिवण्दी हैरान हो जाएंगे आपके काम से और उन पर आप काफी हावी भी बनते हुए दिखाए देंगे मन को शांत रखने की कोशिश करें काफी धर्ये के साथ काम आपको करना होगा मन को शांत करने के लिए आप योग अभ्यास कर सकते हैं ध्यान कर सकते हैं कारियस थल पर ठीक ठाक समय रहेगा अगर ऐसा हज महसूस करते हैं तो आप जरूर मेडिटिशन करें सप्ता का जो ये अंतिम समय है जो की 12 बाव में जंद्रमा की इस्तिती है आपकी खर्चों को बढ़ाता हुआ दिखाई दे रहा है इस दोरान आकसमिक खर्चे आ सकते हैं जो स्वासे समंदी भी कुछ हो सकते हैं और घर परिवार से जुड़े हुए भी इस समय हो सकते हैं तो उन खर्चों को आपको खुद मैनिस करना है कौन सा खर्चा आप कर सकते हैं विकार बेवज़े के खर्चों पर नियंत्रन आपको जरूर करना होगा विवाहिक जीवन वाले लोगों के लिए परिष्थितियां अच्छी रहेंगी पूरा सब्ता विवाहिक जीवन के लिए अच्छा रहेगा परिवार का माहुल साथी की वज़े से काफी अनुकुल रहेगा विद्यारतियों की यदि बात की जाए तो विद्यारतियों के लिए भी ये जो समय है अनुकुल रहेगा विद्यारतियों भी अपने पढ़ाई पर अच्छे से फोकस कर पाएंगे दिहान दे पाएंगे, अपना स्वास्तय का भी दिहान रखेंगे और जीवन में एक सकारात्माग बदलाव महसूस करेंगे उनके यह भी यह समय अच्छा है कुछ मांगली कारेकरम होने का इस सब्सक्राह में जरूर योग बन रहा है कुछ मांगली कारेकरम होगा जिसे परिवार का माहूल काफी पॉजिटिव रहेगा तो ये पूरा सब्तहा आपके लिए अच्छा है और इस सब्तहा में अगर आपके हम उपायों की बात करें तो आप स्री गणेश को सिंदूर चड़ाए ये गणेश चालिशा का पार्ट भी आप कर सकते हैं जो बेहत अच्छा हुपाय आपके लिए रहेगा तो दोस्तों और अदे किसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को जदे जदे लाइक करें शेयर करें